Hello friends, welcome back to my channel unique gardening. और फ्रेंड्स देखिए, ये सफ़ेद पिटुनिया का प्लांट है मेरे पास में और ये मेरे घर का ही है, मैंने परचेस नहीं किया था। ये पाँच या छः साल से मेरे घर पर ही है और इसके सीड्स मैं लगाती रहती हूँ। तो फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं पिटुनिया पर इस तरीके से हैवी फ्लावरिंग हम कैसे लें। तो इसके साथ साथ मैंने बहुत सारे जो अपने सीड्स थे सफ़ेद पिटुनिया के वो ग्रो किए थे फ्रेंड्स। और देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका भी आपको बताया था कि ये काफ़ी बहुत सारे मतलब मैंने लगा के रखे थे। तो ये तीन प्लांट मैंने इसमें लगाए थे और बाकी के मैंने यहाँ पर लगा रखे हैं, तो इसमें अभी फ्लावरिंग होना बाकी है। तो आज बात करने वाले हैं कि आप अपने जो प्लांट है उसके ऊपर पिटुनिया के प्लांट पर हैवी फ्लावरिंग कैसे ले सकते हैं। तो आपको कौन से काम करने हैं जो आपके प्लांट पर हैवी फ्लावरिंग स्टार्ट कर देंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि आपको सबसे अच्छी जो सॉइल तैयार करनी है वो पिटुनिया के लिए वो क्या होती है। तो सबसे अच्छी सॉइल फ्रेंड्स उसमें आप ले सकते हैं कि तीन पार्ट आप सॉइल मिक्स तैयार कर सकते हैं। इसमें आप रिवर सैंड ले सकते हैं फ्रेंड्स, और जो वर्मी कंपोस्ट और कोकोपीट ले सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरीके से ये जो मिट्टी बनकर तैयार होगी फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छी भुरभुरी सी मिट्टी तैयार होगी और ये पिटुनिया के जो प्लांट है उसको फैलने में, ग्रोथ करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होती है। तो इसके लिए फ्रेंड्स आप इसमें इस तरीके से तीन पार्ट में मिट्टी तैयार करेंगे फ्रेंड्स, तो आपके जो प्लांट है उसको काफ़ी ग्रो करने का मौका मिलेगा और इसी के साथ में वो काफ़ी फैलेगा भी और उसमें कलियां भी बहुत अच्छी आएगी। दूसरी टिप्स जो है फ्रेंड्स कि आपको गमले का सिलेक्शन कैसे करना है कि पिटुनिया का जो प्लांट होता है फ्रेंड्स, वो पिटुनिया के प्लांट को काफ़ी गहरा पॉट नहीं चाहिए होता है, उसे काफ़ी चौड़ा पॉट चाहिए होता है कि नीचे से वो एकदम से कम गहरा हो और ऊपर से चौड़ा हो। तो इसकी क्या जो ब्रांचेस निकलती है फ्रेंड्स, उसको फैलने के लिए काफ़ी स्पेस की ज़रूरत होती है। तो नीचे अगर वो लंबाई में कम हो और चौड़ाई में ज़्यादा हो तो इसके लिए बेस्ट होता है। तो आप इस टाइप के पॉट भी ले सकते हैं फ्रेंड्स कि ये नीचे से काफ़ी सकरा है और ऊपर से काफ़ी चौड़ा है। तो छः इंच बॉटम और दस इंच जो टॉप है वो अगर वैसा हो तो काफ़ी इजी होगा। और चाहे आप तो इस तरीके की बकेट या फिर टब भी ले सकते हैं जिस तरीके से मैंने लिया है। तो इसमें से फैलने के लिए काफ़ी अच्छी जगह मिल जाएगी। तो मैं इसी में इसको रिपोर्ट करूंगी। ये मैंने नर्सरी से खरीदा था फ्रेंड्स और इसे मैं रिपोर्ट नहीं कर पाई थी, तो आज आपके साथ में इसको शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले तो आप ड्रेनेज हॉल पे इस तरीके से कोई भी पत्थर या कोई भी ऐसी गिट्टी या मिट्टी रख लें या फिर पत्थर रख लें, तो उससे क्या होगा कि ड्रेनेज हॉल चौक नहीं होगा। और उसके बाद में फ्रेंड्स आप जो सॉइल आपने तैयार करी है वो सॉइल इसमें डाल दीजिए।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने इस टब को पूरी तरीके से भर लिया है। अब इसमें बीच में हम थोड़ी सी जगह कर लेंगे ताकि ये प्लांट को लगा सके फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आपको मिट्टी तैयार करनी है। तो ये काफ़ी भुरभुरी सी मिट्टी तैयार होगी, इसमें पानी ज़्यादा ठहरेगा नहीं और इसको जो है इसकी रूट्स को फैलने के लिए काफ़ी ज़्यादा इसमें स्पेस मिलेगा, काफ़ी फैलेगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने निकाल लिया है और इसे अब इस तरीके से लगा देंगे। तो इसकी जो रूट्स है इसको थोड़ा ऊपर ही रहने देंगे और जो पत्तियां मुरझा रही हैं या टूट रही हैं उन्हें निकाल देंगे। तो इस तरीके से आपको लगाना है कि इसकी थोड़ी जो जड़ है उसे नीचे कर देंगे और तने के पास से फ्रेंड्स इसको बिल्कुल ऐसा हम खाली करके रखेंगे ताकि इसकी जो पत्तियां हैं फ्रेंड्स वो मिट्टी को टच ना हो, नहीं तो इसमें फंगस लग जाएगी फ्रेंड्स। अब जो तीसरा टिप्स है फ्रेंड्स वो है कि इसको आप पिंचिंग करते रहिए टाइम टू टाइम, कि जैसे इस तरीके से आप पिंचिंग करेंगे इसके ऊपर तो इसमें नई नई सी ब्रांचेस निकल कर आएंगी और ये काफ़ी ज़्यादा बूशी हो जाएगा, घना हो जाएगा, इसकी नई नई ब्रांचेस निकलेंगी। तो वो फिर उसको आप पिंचिंग करेंगे तो उसमें से भी नई नई ब्रांचेस निकलेंगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये काफ़ी ज़्यादा घना हो जाएगा और फिर उसके बाद में इसमें काफ़ी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। तो ये प्लांट की मैंने जानकारी आपको दी थी फ्रेंड्स और इसमें मैंने हमेशा पिंचिंग की थी तो ये इतना घना हो गया था फ्रेंड्स। तो देखिए इसके बाद में फ्रेंड्स आपको इसको फंगस से, कीट से और जो इंसेक्ट लगते हैं उससे भी इसको बचाना है। तो आप इस तरीके की जो ब्रांचेस है जो पीली हो रही हैं, पत्तियाँ जो पीली होकर ख़राब हो रही हैं, तो ये फंगस की निशानी होती है फ्रेंड्स कि आप इसे ज़्यादा दिन तक इस पर लगे ना रहने दें, आप तुरंत इसे हटा दीजिए। धूप में रखिए फ्रेंड्स और इसकी मिट्टी जब तक सूख ना जाए इसे पानी नहीं दीजिए, ओवर वाटरिंग नहीं कीजिए। और फिर उसके बाद में फ्रेंड्स बारी आती है कि इसके हम फर्टिलाइज़र कैसे दें। तो आप इसे फर्टिलाइज़र के रूप में फ्रेंड्स एन पी के उन्नीस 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 का फर्टिलाइज़र हर पंद्रह दिन में दे सकते हैं। सबसे बेस्ट है कि अगर आप चाहें फ्रेंड्स तो इसको आप जो सरसों की खली होती है जिसका सॉल्यूशन मैंने बनाना बताया था कि आप 0.5 का सॉल्यूशन बनाइए और फिर इसको दीजिए फ्रेंड्स। इसके बाद में बारी आती है फ्रेंड्स कि इसकी केयर कैसे करें। तो फ्रेंड्स इसके ऊपर जो सूखे हुए फूल होते हैं आप उसे जब भी वो सूख जाए इस तरीके से तो आप उसे तुरंत ही हटा दीजिए, क्योंकि इसके बाद में फ्रेंड्स ये जो होता है ये सीड बन जाते हैं और जो हमारा प्लांट है उसकी सारी एनर्जी ये सीड्स ले लेते हैं। तो इसके लिए अगर आपको सीड्स बनाना है तो आप छोड़ सकते हैं, अगर आपको फ्लावरिंग चाहिए तो आप बिल्कुल भी ना छोड़ें, इसे तुरंत हटा दीजिए। देखिए इसमें भी यहाँ पर सीड्स बन रहा था, इस तरीके से यहाँ पर सीड बन रहा था। तो अभी हमें सीड बनाने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, अभी तो काफ़ी टाइम पिटुनिया हमारे गार्डन में चलेगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप अगर अपनी पिटुनिया की केयर करेंगे तो आपकी पिटुनिया पे भी मेरे जो प्लांट है उसके जैसे काफ़ी ज़्यादा फ्लावर आएंगे। तो ये थी फ्रेंड्स पिटुनिया के ऊपर मेरी जानकारी, आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो subscribe ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। और जो आपने।